हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में आप अपने ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि जब भी हम अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को है ना किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ हम कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारा फ़ोन का ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो इस ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले ब्लूटूथ को बंद कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपको इस पेज में ना रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन के ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग हमारी ठीक से काम नहीं करती, जिसके कारण हमारा फ़ोन का ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ना थोड़ी देर में एक ऑप्शन शो हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ेगा लिखने के बाद। तो यहाँ पे हम थोड़ा वेट करते हैं। तो देखिए ऑप्शन आ चुका है reset wifi mobile and Bluetooth, इसे आपको टैप करना है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इसे ओके करना है। तो आपको जो है नीचे लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ पे network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये, ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पर टैप करके अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। तो आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट का थोड़ी देर में। तो यहाँ पे रीसेट लिखने के बाद आपको थोड़ा वेट करना होगा, तब आपको ये ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पे ये देखिए आ चुका है, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके फोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। मैंने आपको जितने भी सॉल्यूशन बताए ना इस वीडियो में, सारे के सारे मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए, ठीक है।